नमस्कार मित्रों, punneit astrology hindi के इस वीडियो में आपका स्वागत है। शनिदेव का गोचर होने जा रहा है वक्र गति से कुंभ राशि में। जब शनिदेव तीस जून को वक्री हो जाएंगे तो यहाँ पे हम सबके जीवन में एक बहुत गहरा प्रभाव पड़ने वाला है। शनिदेव कर्म फलदाता हैं। मकर राशि और कुंभ राशि के स्वामी शनिदेव हमारे जीवन में बड़े बदलाव लाते हैं, हमारे जीवन में कर्म और कर्मफल दोनों को कंट्रोल करते हैं। ऐसे शनिदेव जब वक्र गति से गोचर करते हैं तो अवश्य ही उसका प्रभाव हमारे जीवन पे अत्यधिक पड़ता है। अगर आप शनिदेव प्रधान जातक हैं, शनिदेव आपके लग्न के साथ लग्न में हैं, सूर्य के साथ हैं, चंद्र के साथ हैं, शनि आपकी कुंडली में वक्री हैं, शनि आपकी कुंडली में कुंभ राशि के हैं, शनि की महादशा या अंतर्दशा चल रही है, तो आपके ऊपर इसका प्रभाव ज्यादा पड़ेगा। आइए विस्तार में चर्चा करते हैं कि आपके ऊपर कैसा रहेगा शनिदेव का प्रभाव, क्या होता है वक्री ग्रह और क्यों वक्री ग्रह हमारे जीवन में पूर्व जन्मों के कर्म को इंगित करता है, उसको पूरा करने के लिए हमारे जीवन में एक मौका लेकर के आते हैं। ये बात करेंगे। जुड़े रहें वीडियो के अंत तक, वीडियो को देखें और शेयर करें इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ, ताकि ज्योतिष के बात और भी आगे बढ़े। और आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। सब्सक्रिप्शन आपको मुझसे जोड़े रखता है, आपको नोटिफिकेशन मिले इसलिए बेल आइकन दबाएं। हमारे पास एक नया ऑप्शन आया है जिसमें आप अपने दस साल की प्रेडिक्शन और रेमेडीज का भी एक रिपोर्ट, फिर सिस्टम जनरेटेड पीडीएफ रिपोर्ट आप ले सकते हैं। अगर आपको उसकी बुकिंग करनी है या कंसल्टेशन लेना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्स दिए हैं या मेरे वेबसाइट पर जाके आप डायरेक्टली बुक कर सकते हैं। इंस्टाग्राम और टेलीग्राम हैंडल्स भी इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, वहां से भी आप हम मुझसे जुड़ सकते हैं और इंस्टाग्राम सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं। शुरू करते हैं। शनिदेव जब वक्री होते हैं तो उसका हमारी राशि पे कैसा प्रभाव पड़ेगा, क्या हमारे जीवन में धन की वर्षा होगी या स्ट्रगल बढ़ने वाला है, इन सारे जवाबों का, इन सारे सवालों का उत्तर मिलने वाला है आने वाले कुछ मिनटों में। जुड़े रहें। शनिदेव कर्म फलदाता, मकर और कुंभ राशि के स्वामी। ऐसे शनिदेव जब अपनी कोई भी गति में परिवर्तन लाते हैं तो हमारे जीवन पे उसका जनरेशनल प्रभाव पड़ता है। शनिदेव तीस साल में एक बार पूरा सूर्य का भ्रमण लगाते हैं, रिवॉल्यूशन पूरा करते हैं, पर धरती तो सूर्य के उतनी देर में तीस चक्कर लगा ले। यानी समझो कि शनि देव धरती की स्पीड से थर्टी टाइम्स स्लो है।
इसका तात्पर्य यह हुआ कि जब शनिदेव हर राशि को गोचर करते हैं तो हर साल शनिदेव वक्री होते हैं। अब वक्री ग्रह क्या होते हैं? जब पृथ्वी घूमते घूमते अपनी ऑर्बिट में इस तरीके से प्रेजेंट करती है कि वो शनिदेव के पास में हो, समीप हो, तो वहां पे एपरेंट मूवमेंट होने लगती है शनिदेव की या किसी भी ग्रह की बैकवर्ड मोशन में। ये ऑप्टिकल इल्यूजन है, मतलब वास्तविकता में कोई भी ग्रह बैकवर्ड मोशन नहीं करता। परंतु आप समझिए कि अगर आप किसी एक गाड़ी जो स्लो चल रही है, आप उस गाड़ी के पीछे तेज गति से भागेंगे तो एक समय ऐसा आएगा जब आप उस गाड़ी को ओवरटेक कर लेंगे। जब आप ओवरटेक करने के बाद आगे बढ़ेंगे तो वो गाड़ी आपको पीछे जाती हुई दिखाई देगी, क्योंकि आपकी गति ज़्यादा है। धरती की गति शनिदेव से अधिक होने के कारण शनिदेव हमें पीछे जाते हुए दिखाई देते हैं जब हम शनिदेव को क्रॉस करते हैं। इसका तात्पर्य यह हुआ कि खगोलीय घटना हमारे जीवन में एस्ट्रोलॉजिकल प्रभाव डालती है। यहाँ पे कोई ग्रेविटी का संबंध नहीं है, समझें एक सिस्टम है, एक मैथमेटिक्स है जिससे हम कैलकुलेट करते हैं। वक्री ग्रह जो होता है उसका चेष्टा बल ज्यादा होता है। चेष्टा बल होने का मतलब क्या है? चेष्टा यानी कि एफर्ट्स, तो वो ग्रह ज्यादा एफर्ट्स डालते हैं। आपके जीवन में, हमारे जीवन में वो ग्रह अधिक प्रभाव डालने लगते हैं। वो ग्रह पूर्व जन्मों के कर्मों को पूरा करने के लिए इंडिकेट करते हैं। अगर आपकी स्वयं की कुंडली में कोई ग्रह वक्री है, इसका मतलब उस ग्रह की चेष्टा आपके लिए अधिक है, मतलब वो कुछ ऐसा है जो पेंडिंग है, इसलिए आपको करना है। मानिए आप गाड़ी पकड़ने जा रहे हैं और आप घर की चाबी भूल आए, तो वापस आप भाग के आएंगे क्योंकि आपको याद आया कि चाबी तो है नहीं, तो आप वापस आते हैं। अब आप क्या करते हैं? अब आप चाबी खोजते हैं। क्या आप टीवी का रिमोट खोजेंगे? बिल्कुल नहीं। फोकस्ड, यानी कि जब वक्री ग्रह आता है तो वो किसी एक कार्य को पूरा करने के लिए आते हैं, वो फोकस्ड रहते हैं। और ऐसे व्यक्ति बहुत सक्सेसफुल होते हैं जिनकी कुंडली में ग्रह वक्री हो। और शनि जब वक्री होते हैं तो सक्सेस के चांसेस कई गुना बढ़ जाते हैं। हमारे जीवन में उन्नति, सदगति और गाइडेंस प्रॉपरली मिलने लगती है। अब वो अलग बात है कि हम इंसान हैं और हम कई बार कंट्रोल पाना चाहते हैं। इंसान भगवान बनना चाहता है, उसे सब कुछ प्राप्त करना है, उसे उसे सत्तर साल अस्सी साल जो दुनिया में रहना है उसमें उस दुनिया को प्राप्त करना है। माया माया का खेल है। और यहाँ पे जब आप सब प्राप्त करने के लिए कर्म खराब करते हैं तो शनिदेव आप पे गलत प्रभाव, उल्टा प्रभाव डालते हैं। यानी तीस जून से लेकर के नवंबर, इन पांच महीनों तक जब शनिदेव कुंभ राशि में वक्री होते हैं तो अत्यधिक प्रभाव कुंभ राशि पे ही डालेंगे। कुंभ राशि के सारे गुणों को वो एग्जीक्यूट करने की कोशिश करेंगे।
परंतु अगर बात करें वक्री ग्रह की, इसका मतलब वो कोशिश अधिक कर रहा है, पर ऐसी क्या बात है कि शनिदेव अधिक कोशिश कर रहे हैं? इसका मतलब आप गलत रास्ते पे जा रहे हैं, शनिदेव आपको सही रास्ते पे लाना चाहते हैं। इसका तात्पर्य यह हुआ कि कोई पेंडिंग काम है आप पूरा नहीं कर रहे, इसलिए आप शनिदेव को प्रभाव डाल के वो पेंडिंग काम पूरा करवाना है। ऐसे केस में पास्ट लाइफ ट्रॉमा रिलीज हो सकता है अगर आप हीलिंग लेते हैं। ऐसे केस में कुंडली विचार करने से यह पता चल सकता है कि कौन से एंगल से खतरा आ सकता है, कौन से एंगल पे आपको फोकस करने की आवश्यकता है। इसके साथ साथ शनिदेव जब वक्री होते हैं, जिनकी साढ़े साती चल रही है, यानी कि मकर राशि और कुंभ राशि और मीन राशि, उनके ऊपर मानसिक दबाव बढ़ता है। और ये दबाव इसलिए बढ़ता है ताकि आप उधर फोकस करें। कहते हैं ना, पेन अगर किसी को बॉडी में हो तो वो सही होता है, क्योंकि पेन आपको इलाज करने के लिए एक इंडिकेटर है। इमेजिन करिए किसी को पेन ही नहीं हो तो उसको पता ही नहीं चलेगा कि उसके जीवन में, उसके शरीर में क्या कष्ट है, किधर क्या फॉल्ट हो रहा है। उसी प्रकार से वक्री शनि हमारा ध्यान हमारे जीवन के अवगुणों और हमारे जीवन के पेन एरियाज की तरफ खींचते हैं। अब इसे हम बुरा मान के बैठ जाएं तो हम कुछ कर ही नहीं पाएंगे। तो यहां पे आपको अपनी सोच बदलने की आवश्यकता है। शनिदेव वक्री हो रहे हैं पूर्व भाद्रपदा नक्षत्र में। अब ये नक्षत्र अपने आप में एक अनूठा नक्षत्र है, बृहस्पति का नक्षत्र, भगवान रुद्र शिव के एक अवतार के द्वारा कंट्रोल किया गया नक्षत्र। इस नक्षत्र में बहुत सारे गुण निहित है। इस नक्षत्र में साधना भी है और इस नक्षत्र में सम्मोहन भी है। इस नक्षत्र में एक एक अजीब सी पावर भी है और इस नक्षत्र में मोक्ष भी है। तो ये माया और मोक्ष दोनों का नक्षत्र है। ऐसे में जब शनि वक्री होते हैं तो मोक्ष की तरफ फोकस करते हैं, यानी आपका ध्यान बार बार इस तरफ जाएगा कि जीवन में कुछ अलग करें, जीवन में कुछ बदलाव लाएं, जीवन में कुछ छोड़ दें, कुछ नया करें। कुछ छूटेगा, कुछ बनेगा, कुछ मित्र जाएंगे, कुछ आएंगे, कोई नए के साधन बंद होंगे, आय के साधन बंद होंगे, कुछ नए आय के साधन स्वतः ही आपके समक्ष प्रस्तुत हो जाएंगे। तो डरने की बात नहीं है, लेकिन ये चार महीना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि तीस वर्षों के बाद शनिदेव अब इस नक्षत्र में, इस राशि में तब वक्री हो रहे हैं जब बृहस्पति शनिदेव से चतुर्थ हैं और न राहु से पीड़ित हैं न शनि से। यानी शनि के कुंडली के बारहवें, शनि के रेस्पेक्ट से दसवें और शनि से रेस्पेक्ट आठवें भाव पे बृहस्पति देव की दृष्टि पड़ रही है। तो अवश्य ही शनिदेव यहां पे ज्ञान का सृजन करने आ रहे हैं। किसी को मारने, किसी को हानि पहुंचाने की यहां पे चेष्टा बिल्कुल नहीं है। आपको बस ये देखना है कि अगर ज्ञान का ही आप त्याग कर दोगे, ज्ञान को ही छोड़ दोगे, तो फिर अज्ञानी पुरुष क्या ही पालेगा।
तो अज्ञानता के अंधकार में खोने के बजाय आप ज्ञान अंधकार में, ज्ञान के आगे बढ़ के ज्ञान के ज्ञान से अंधकार का विनाश करें। असतो मा सद्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्युर्मा मृतम गमय। ओम शांति ही शांति ही शांति ही। ये हो गया एक अंडरस्टैंडिंग कि शनि का रेट्रोग्रेड करा क्या सकता है, नक्षत्रों के हिसाब से, बाकी ग्रहों के हिसाब से किस तरह के भावावेश में आकर के आप क्या बोल सकते हो। तो आपको ये दिखेगा कि थोड़ी रेजिस्टेंस बढ़ रही है, कुछ चेंजेस आ रहे हैं, परिवर्तन आ रहे हैं जो आपने नहीं सोचे, कुछ ऐसी चीज़ें जो आपने कल्पना तक नहीं की वो हो रही है। कुछ लोगों के लिए अच्छा और कुछ लोगों के लिए उतना अच्छा शायद ना हो, लेकिन आपको बस चलते जाना है, रुकना नहीं है। आपको बस चलते जाना है, बस अपनी लिमिटेशन पहचान के चलना है, क्योंकि यहाँ पे अगर आपने एक जंप लगा दिया, लीप ऑफ फेथ, तो गड़बड़ हो सकती है। अब चर्चा करते हैं आपकी राशि के लिए कैसा रहेगा शनि वक्री होने का प्रभाव। तो अब शुरू करते हैं मेष से मीन राशि के लिए। मेष राशि, अगर आपकी मेष राशि है तो आपके एकादश भाव में शनिदेव वक्री हो रहे हैं, और एकादश भाव में शनिदेव अगर वक्री हैं, इसका तात्पर्य यह हुआ कि आपके सगे संबंधियों के बीच में चेंजेस आने वाले हैं, आपके नेटवर्क सर्कल में चेंज आने वाला है, आके आय के स्रोत बदलने वाले हैं और जॉब की नई अपॉर्चुनिटीज आ सकती है, नई रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपको मिल सकती है। तो अगर कुछ अपॉर्चुनिटी आ रही है तो अवश्य ही उसको पूरा करें और आपने जो वादे किए, जो कमिटमेंट्स की, उसे भी पूरा करें। साथ ही साथ संतान पक्ष से रिलेटेड आपको भागदौड़ करनी पड़ सकती है, तो उसके लिए भी तैयार रहें। और अगर आप एल्डरली पर्सन हैं तो अपने पैरों की सेहत का थोड़ा ध्यान रखें, क्योंकि पैरों में दर्द रह सकता है। साथ ही साथ एंकल पेन की वजह से थोड़ी मोबिलिटी इश्यूज आ सकती हैं, तो संभल के चलें। वृषभ राशि, अगर आपकी चंद्र राशि वृषभ है तो शनिदेव आपके दसवें भाव में वक्री होने जा रहे हैं। दशम स्थान में शनिदेव जब वक्री होते हैं तो मन में एक कौतूहलता आती है, एक क्वेश्चन आता है कि कैसे हम अपने करियर को आगे बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे करियर चेंजेस के योग पूरे बनते हैं, डोमेन चेंज के योग बनते हैं, इनफैक्ट सिटी चेंज के योग भी बनते हैं। तो अगर जो व्यक्ति करियर में कुछ आगे बढ़ना चाहते हैं, कुछ नया करना चाहते हैं या अपने कार्य को और बेहतर करना चाहते हैं, परफेक्शन की तरफ जाना चाहते हैं, तो ये बहुत अच्छा समय हो सकता है। साथ ही साथ आपको यह भी देखना है कि आप रिवीजन अवश्य करें, कि वरना एक ही कार्य कई बार करने पड़ सकते हैं, बार बार गलती होने की यहाँ पे संभावना बनती है। और आप अगर काफ़ी समय से प्रमोशन नहीं हुआ, आपकी सक्सेस नहीं हो रही, ये समय उसके लिए काफ़ी अच्छा है। परंतु सैक्रिफाइस डिमांड करने वाले हैं। करियर आपसे सैक्रिफाइस मांगेगा, करियर आपसे आपका आत्मविश्वास तक मांग सकता है, करियर आपसे आपका बिलीफ मांग सकता है। कहने का मतलब है कि सपोज आप ऐसा सोच रहे थे कि अगली कंपनी में तो आराम से काम करूंगा, लेकिन अब जब अगली कंपनी में जाते हैं तो ग्रोथ भी होती है, धन भी मिलता है, काम भी उतना ही करना पड़ता है। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातकों के लिए शनिदेव का वक्री होना उनके नवम भाव में होगा। नवम भाव में शनिदेव वक्री जब होते हैं तो धर्म संबंधी कार्य ज्यादा होते हैं। आपका मन करेगा मंदिर जाने का, आपका मन करेगा कि स्पिरिचुअल ग्रोथ करें, आपका बार बार मन करेगा काशी की यात्रा करें, तीर्थ यात्राएं करें। तो ऐसे में भगवान महाशिव की उपासना, ओम नमः शिवाय इस मंत्र का ग्यारह हजार जाप, साथ ही साथ शनिदेव के पीड़ाहर स्तोत्र का जाप, शनिदेव के मंत्रों का जाप, नीलांजनम समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छाया मार्तंड संभूतम तम नमामि शनैश्चरम, इसका जाप करें। शनिवार का व्रत रखें, शनिवार को काली और नीली चीज का दान करें, गरीबों की सेवा करें। शनिदेव को आप अगर सरसों के तेल से अभिषेक कर सके तो वो भी आपके लिए काफी उचित रहेगा, क्योंकि धार्मिक स्थान पर शनिदेव वक्री हैं तो धर्म संबंधी कार्य हो सकते हैं ज्यादा, और साथ ही साथ आपके बिलीफ सिस्टम, आपके विश्वास के ऊपर चोट पहुंच सकती है, तो अंधविश्वास बिल्कुल ना करें। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातकों की चल रही है अष्टम ढैया। ऐसे में vakri shani आपके इस एंगल को बढ़ा सकते हैं। तो आपकी राशि के लिए शनिदेव का वक्री होना कुछ इस तरह से समझिए जैसे कि जो चीजें अनसर्टेन थी वो बढ़ रही हैं। आपको अब कहते हैं जैसे एक क्रिकेटर खेलने जाता है तो कौन सी बॉल आएगी, पिच कैसे बिहेव करेगी, वो पहले से निर्धारित नहीं कर सकता, वो सिर्फ अंदाजा लगा सकता है। लेकिन खेलना उसको बॉल टप्पा पड़ने के बाद है, सारा खेल उसी का है। तो ये फ्रैक्शन ऑफ अ सेकेंड में जो डिसीजन मेकिंग है ये आपको या तो बना सकती है या बिगाड़ सकती है। तो यहाँ पे अगर आपको समझ ना आए क्या करें तो सहायता लें। साथ ही साथ vakri shani अष्टम भाव में आयु की वृद्धि भी करा सकते हैं। कैसे? आपके अंदर अगर कोई रोग है वो सामने आ जाएगा, उसका आप इलाज कराएंगे, कल को वो बात बिगड़ सकती थी, अब नहीं बिगड़ेगी। मानसिक कष्ट को दूर करने के लिए मन को रिलीज करें, किसी से वार्तालाप करें, मन में चीजों को दबा के ना रखें। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातकों के लिए सप्तम भाव में vakri shani वैवाहिक संबंधों में बड़े बदलाव ला सकते हैं। दूर लोग पास आ सकते हैं, पास रहने वाले व्यक्ति दूर जा सकते हैं, चाहे वो करियर की वजह से हो या किसी वाद विवाद से। तो यहाँ पे कोशिश ये करिए कि अगर आप मैरिड हैं तो आप साथ रहें, अलग अलग ना रहें। कोशिश ये करिए कि साथ चलने में ही भलाई हो, ऐसा आपके साथ जो आपका डिसीजन है वैसा होना चाहिए, वरना शनि वक्री यहाँ पे किसी भी चीज़ को करने के लिए एक्स्ट्रा प्रेशर डालने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ जो व्यक्ति सेपरेट हो रहते हैं या उन्हें मैरिज नहीं तोड़नी, वहाँ पे शनिदेव एक आपको एक ऐसा कर्म का एंगल बता सकते हैं, ऐसा उपाय दे सकते हैं कि शायद विवाह बच जाए। यहाँ पे नई बिजनेस पार्टनरशिप के योग बनते हैं। साथ ही साथ आप ये भी देखेंगे कि आप अपने बिजनेस पार्टनर से ज़्यादा काम कर रहे हो, क्योंकि आपकी कुंडली में सप्तम भाव में शनि है। फ्रस्ट्रेट होने की आवश्यकता नहीं है। दुनिया, जीवन, सर्कमस्टांसेस बार बार भगाएंगे, एक ही चीज़ बार बार करवाएंगे, परफेक्शन ला रहे हैं, आपको लूप होल्स बता रहे हैं, प्रैक्टिकली चलेंगे तो सही रहेगा। कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातकों के लिए शनिदेव छठे भाव में, यानी कि अरि भाव, शत्रु भाव, ऋण भाव, वहां पे वक्री। ये तो अत्यधिक अच्छा समय हो गया, क्योंकि यहां पे जो शत्रु छुपे हैं वो बाहर आ जाएंगे, जो ऋण दबा है वो बाहर आ जाएगा, आप उसे चुका सकेंगे। स्वराशि के शनि है, हाँ सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, शायद आपके पास उतना धन न बचे, लेकिन अगर आप एफर्ट डालेंगे, अपने स्वास्थ्य का पूरा ध्यान रखेंगे, योग प्राणायाम करेंगे और अपनी गति को समय के साथ अडेप्टिव रखेंगे तो आप अवश्य ही सक्सेस पाएंगे और आपके रोग भी कम होंगे, ऋण भी चुकेगा। ऐसे में भगवान हनुमान जी की उपासना, हनुमानाष्टक का जाप करने से और ब्राह्मणों के द्वारा करवाने से आपको लाभ प्राप्त होगा। यहाँ पे सेवा अवश्य करें। सेवा भाव में सेवा के स्वामी शनिदेव जब उपस्थित हों तो समाज के प्रति सेवा का एक दायित्व आपका बनता है। तुला राशि, तुला राशि वाले जातकों के लिए शनिदेव का वक्री ग्रह हो, वक्री होना पंचम भाव में है। अच्छा, पंचम भाव में जब शनिदेव वक्री हों तो यहाँ थोड़ा सोचने की आवश्यकता है कि यहाँ संतान पक्ष के प्रति आपकी मेहनत बढ़ जाती है, उसके प्रति आपका दायित्व बढ़ जाता है, फोकस जरूरी है। तो अगर आप करियर की तरफ फोकस कर रहे हैं तो बच्चों की तरफ थोड़ा ध्यान दें। साथ ही साथ अगर आप दाम्पत्य जीवन में नहीं हैं या आपके बच्चे संतान नहीं हैं तो आपको ऑर्फन्स के प्रति, समाज में जो पिछड़े वर्ग के जो बच्चे हैं जिनकी एजुकेशन नहीं हो रही, उनके प्रति आपका दायित्व बनता है, क्योंकि ये शनिदेव सीधे एकादश भाव को देख के आपकी इनकम को देख रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पे बहुत कुछ सीखने मिलेगा, प्रैक्टिकल लर्निंग बहुत होगी, बहुत सी चीज़ें पता चलेंगी आपको कि क्या सही है और क्या गलत, तो आपको उस हिसाब से आगे चलते रहना है, बढ़ते जाना है। साथ ही साथ यहाँ पे पेट संबंधी विकार हो सकते हैं, नॉनवेज ना खाएं, तामसिक चीज़ें का सेवन ना करें, मंत्रोच्चार करें, यज्ञ हवन से अवश्य ही लाभ होगा। रुद्राभिषेक उचित मार्ग है यहाँ पे। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए शनिदेव वक्री चतुर्थ भाव में हो रहे हैं। अब चतुर्थ भाव सुख भाव है, वात्सल्य भाव है, मातृत्व का भाव है, सुख है, क्लोज सर्कल है। यहां पे शनिदेव वक्री हो रहे हैं, मतलब आपके इन क्षेत्रों में भुचाल आ रहा है, गड़बड़ हो रही है। यानी यहां पे आप जिस चीज से सुख प्राप्त करते हैं वो चीज सुख नहीं देगी, आप सुख के लिए अलग मार्ग खोज रहे हैं। अब भाई ये करियर में भी इंपैक्ट दे सकता है, क्योंकि करियर से आपको सुख प्राप्त हो रहा होगा। जिस किसी चीज से भी सुख प्राप्त हो वहां से मन भंग भंग हो जाएगा, वहां से हट जाएगा और आप सुख की तलाश में वापस चल पड़ेंगे। तो यहाँ पे सिर्फ परमानंद वहीं से आ सकता है जिसका कोई क्षय न कर सके। तो यहाँ पे आपको भगवान सदाशिव की उपासना करनी चाहिए, गौरी शंकर रुद्राक्ष धारण करना चाहिए या गौरी शंकर रुद्राक्ष की उपासना करनी चाहिए। ओम नमः शिवाय का जाप, महामृत्युंजय मंत्रों के जाप से आप अपने जीवन को भरें, इससे सुख शांति का अनुभव होगा और साथ ही साथ घर, property, car, real estate, agriculture, manufacturing, इन सब चीज़ों में बड़े बदलाव आएंगे। सकारात्मक भी आ सकते हैं, हो सकता है अगर आपको बेच के अपने बिजनेस को क्लोज करना है वो भी संभव होगा।
रेट्रोग्रेड शनि बस यही है कि कहते हैं कि एक बार मुड़ के देख लो, कुछ छूट तो नहीं गया, एक बार मुड़ के देख लो, कुछ बाकी तो नहीं रह गया, कुछ मिस्टेक तो नहीं हो गई। तो रिविजन अवश्य करें, चाहे वो डॉक्यूमेंट का हो या लीगल मैटर्स का। धनु राशि, धनु राशि वाले जातकों के लिए शनिदेव वक्री होंगे तृतीय भाव में। ये शनिदेव आपके डिसीजंस को रीथिंक करवाएंगे। आप किसी चीज में कुछ करना चाहते हैं, अब आपको लगेगा अब आपको वो नहीं करना, या आपको लगेगा कि अब आपको किसी भी हालत में उस चीज को अचीव करना है, तो या तो वो प्लस होगा, प्लस हंड्रेड होगा, या वो माइनस हंड्रेड होके नेगेटिव में चला जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा संयम बरते, पेशेंस की जरूरत है, क्योंकि vakri shani तृतीय भाव में पेशेंस खो सकते हैं आप। साथ ही साथ छोटे भाई बहनों के साथ वाद विवाद हो सकता है, छोटी यात्रा में तकलीफ आ सकती है। तो कुछ भी करें, बैकअप लेके चले, धन का हो या समय का। साथ ही साथ जब आप कोई शीट या वर्कशीट आप काम कर रहे हैं या किसी चीज़ में डिज़ाइन में आप काम कर रहे हैं, कोई भी कॉर्पोरेट वर्क कर रहे हैं, गलतियां हो सकती हैं, क्योंकि ये गलतियों से सिखाएंगे, धर्म को उठाएंगे, तो ये देखेंगे कि आप सही मार्ग में हैं कि नहीं है। बार बार आपको घसीट के सही मार्ग पे लेकर के आएंगे। यानी अगर कोई कार्य आप कर रहे हैं और वो पूरा ना हो रहा हो तो इसमें हो सकता है कि शनिदेव बाधक हों। ऐसे में शनिदेव से प्रार्थना करें कि हे प्रभु, अगर ये कार्य मेरे लिए उचित है तो स्वतः ही आप हमारे पे कृपा करें, अन्यथा हमें बता दें और कोई और मार्ग दें। दूसरा मार्ग अवश्य मिलेगा। It's a transit of alternative path. मकर राशि, अगर आपकी मकर राशि है तो ये भी शनि प्रधान राशि है। ऐसे में शनिदेव द्वितीय भाव में जब वक्री होते हैं तो परिवार में चेंजेस आते हैं। हो सकता है कि आप घर में छोटे हो लेकिन आपका दायित्व सबसे बड़ा हो, और साथ ही साथ फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स दूर होंगी। आपकी जो मेहनत है वो अब रंग लाएगी, उससे अब मामला सॉल्व होगा, बहुत सी चीज़ें रिजॉल्व होंगी। लेकिन हो सकता है कि आप परिवार में कड़वे साबित हो जाएं, क्योंकि कई बार सत्य कड़वा होता है और सत्य के साथ खड़े रहने वाले को बहुत से कठिनाइयों का और परीक्षाओं का सामना करना पड़ता है। वो स्वतः ही आपके साथ होने वाला है, लेकिन साढ़े सती में ये आखिरी vakri shani एक बार के लिए लास्ट टाइम आपको मुसीबत से निकाल के जाएंगे, क्योंकि आप काफी समय से शनि का प्रभाव झेल रहे हैं। दो हज़ार सत्रह से शनिदेव आपकी कुंडली में साढ़े साती बना के बैठे थे, अब वो साढ़े साती का आखिरी वक्री जो खोया वापस आएगा। बस पेशेंस रखें, समय को थोड़ा समय दें। कुंभ राशि, कुंभ राशि वाले जातकों के लिए लग्न में vakri shani यानी आपकी पर्सनैलिटी में आने वाले हैं बड़े बड़े बदलाव। साथ ही साथ आप जिस जिन बातों से जुड़े थे वहां से अब पृथक होने वाला पृथक होने का समय आ गया है। कुछ नया समझने का, कुछ नया विचार करने का, एक नए आउटलुक का समय आ गया है। आपके फिजिकल स्ट्रक्चर में चेंज आएगा। आप बार बार अपने आप को फिजिकली देख करके बदलाव लाने की कोशिश करेंगे। योगा अवश्य करें।
वरना आपके हेल्थ को नुकसान हो सकता है। साथ ही साथ यहाँ पे जो शिकंजा है जीवन का वो थोड़ा कस सकता है, क्योंकि अगर आप गलत मार्ग में हैं तो जीवन कष्ट दे सकता है। तो ऐसे में भगवान शिव और भगवान शनिदेव की आराधना करें और सुंदरकांड का पाठ अवश्य करें, जिससे कठिनाइयों से मुक्ति प्राप्त हो। साथ ही साथ अपने कर्तव्यों से पीछे न हटें और गरीबों की सेवा करते रहें। मीन राशि, अगर आपकी मीन राशि है तो अवश्य ही शनिदेव द्वादश भाव में है। ये आपकी जीवन का दूसरा वक्री शनि दो हज़ार चौबीस में पूर्व भाद्रपदा नक्षत्र में, तो स्वतः ही यहाँ पे बहुत डोनेशन सैक्रिफाइसेस का समय आ गया है। लॉस थोड़ा हो सकता है क्योंकि द्वादश भाव में शनि खर्च बढ़ा सकते हैं, तो ऐसे में आप इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा कर सकते हो। हो सकता है आपका बिजनेस है, आप चाहते हो पैसों को इन्वेस्ट करना, लेकिन हाँ कुछ केसेस में कहते हैं ना मुश्किल में आटा गीला, वो हो सकता है कि अगर आपने अपने आप को प्लानिंग सही से नहीं की तो पैसे डूब सकते हैं, फ्रॉड हो सकता है, पैसे जा सकते हैं, ट्रैवल करने गए किसी उम्मीद से गए, वो काम नहीं बना। तो यहाँ पे आपको ये देखना है कि जहाँ पे भी आपको डाउट हो कि यहाँ पे पैसे खर्च करना आ, सार्थक नहीं है, वहाँ थोड़ा सोच समझ के खर्च करें। वो अलग बात है कि बृहस्पति देव तृतीय भाव में आपसे पुण्य कर्म करवाएंगे, पुण्य कर्म में पैसे लगते हैं तो लगाएं। पूजा पाठ, दान पुण्य जितना आप कर सके यथाशक्ति यथासंभव करें। साथ ही साथ आपका आइसोलेशन दूर होगा। अगर आप वीजा रिलेटेड इशू से जूझ रहे हैं तो वो दूर होगा। Export and import, manufacturing of goods and goods and export of services, इसके लिए अच्छा समय है। जो व्यक्ति इंजीनियरिंग सेक्टर से जुड़े हैं, जो व्यक्ति मेटल के सेक्टर से जुड़े हैं, उनके लिए भी बहुत अच्छा समय है। तो मित्रों यहां पे आप देख सकते हैं कैसा रहा बारह राशियों पे इसका प्रभाव। शनिदेव जब वक्री हैं तो वो हमारा फोकस बढ़ाएंगे, परंतु आपने एक बात समझी है कि वक्री ग्रह का चेष्टा बल बढ़ जाए तो कौन सा ग्रह किस नैसर्गिक प्रभाव के साथ क्या चेष्टा करेगा। यानी कि अगर आप मंगल की बात करें, मंगल का चेष्टा बल बढ़ जाए तो तो अच्छा है, एनर्जी बढ़ गई। शुक्र भौतिक सुख सुविधाओं के ग्रह है, चेष्टा बल बढ़ जाए, वक्री हो जाए, बहुत अच्छा है। गुरु वक्री हो जाए और अच्छा है, ज्ञान, पुण्य, धर्म ये अलग दिशा में लेकर के आपको जाएगा। शनि वक्री हो जाए तो कर्म बढ़ा देते हैं, एफर्ट्स बढ़ा देते हैं, क्योंकि शनि अपने नैसर्गिक बल के हिसाब से, नैसर्गिक प्रवृत्ति, नेचुरल इंस्टिंक्ट के हिसाब से एक्सेस चीजें देंगे। तो यहां पे कई बार धन की हानि भी हो सकती है। बहुत काम कर रहे हैं, फल कम मिल रहा है, ये हो गया नकारात्मक प्रभाव। इसे दूर करने के लिए माता लक्ष्मी की आराधना करें, माँ भगवती की पूजा करें और कोई भी गलत काम ना करें, क्योंकि शनि जब वक्री हो, खासकर पूर्व भाद्रपदा नक्षत्र में, one mistake can take you to the bottom of the ocean. Be careful.
There is nothing to be scared of, डरने की कोई बात नहीं है। अगर आप ढंग से आगे बढ़ते हैं, कर्म सही रखते हैं, सब सही होगा। भगवत गीता का पाठ करें और भगवान कृष्ण के आदर्शों को अपने जीवन में उतारने की चेष्टा अवश्य करें। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में। आशा करता हूं आप लाइक करेंगे वीडियो को, शेयर अवश्य करेंगे और आप कंसल्टेशन लेना चाहते हैं या कुंडली पी डी एफ बुक कराना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।